नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे Drug Abuse In India के बारे में। रिसेंटली अगर आप देखोगे इंडिया में से Drug Abuse से रिलेटेड केसेस या फिर ड्रग कंजप्शन से रिलेटेड केसेस बहुत ज़्यादा रिपोर्ट हो रहा है। रिसेंट जो इंसिडेंट्स मुंबई में हुआ था, गुजरात में हुआ था, ये सब के बारे में आपने सुना ही होगा। इंडिया के कोने कोने में से ड्रग से रिलेटेड काफ़ी सारे केसेस रिपोर्ट हो रहा है। वैसे आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंडिया में इतना ज़्यादा Drug Abuse cases increase होने का कारण क्या है, गवर्नमेंट क्या क्या पॉलिसीज लेके आया है ये सब कंट्रोल करने के लिए, और इंटरनेशनली क्या क्या रूल्स और रेगुलेशंस हैं, वो सब हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे। वैसे दोस्तों रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश हुआ था नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का क्राइम इन इंडिया 2020 रिपोर्ट। इस रिपोर्ट से हमें यह पता चला है टोटल 59,806 केसेस लॉन्च हुए थे एनडीपीएस एक्ट के अंदर। अब ये एनडीपीएस एक्ट क्या होता है? Narcotic drugs and psychotropic substances act. देखिए इस एक्ट के अंदर इंडिया में ड्रग्स कंज्यूम करना, ड्रग्स सेल करना, परचेज करना, हाथ में कैरी करना, सारे पनिशेबल ऑफेंस हैं। अब देखिए इसका पनिशमेंट भी ज़्यादा है। वैसे bail provisions are also quite stringent under the act. कहने का मतलब यह है अगर आप एनडीपीएस एक्ट के अंदर अरेस्ट हो गया तो आपको बेल मिलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। रीसेंट जो आर्यन खान केस हुआ था इसके बारे में आपको पता ही है, उनको भी बेल मिलने के लिए बहुत कुछ करना पड़ा, जो भी है। अब देखिए 2019 का डाटा अगर आप देखोगे इंडिया में 3.1 करोड़ कैनबीज यूसेज थे एंड 2.3 करोड़ ओपियोड यूसेज थे। अब आप पूछोगे ये कैनबीज एंड ओपियोड का डिफरेंस क्या है। सबसे पहले आप यही समझ लीजिए कैनबीज एंड ओपियोड दोनों ड्रग्स है, पर दोनों अलग अलग प्लांट से ओरिजिनेट होता है। कैनबीज जिस प्लांट से ओरिजिनेट होता है उसे हिंदी में गांजा बोलते हैं, आपने सुना ही होगा। ओपियोड जिस प्लांट से ओरिजिनेट होता है उसे ओपियम बोलते हैं। अब देखिए दोनों का गुड यूज भी है, बैड यूज भी है। गुड यूज यह है ये मेडिसिनल पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं, जितने भी पेन किलर्स वगैरह है ना वो इसी से बनता है। बैड यूज है लोग नशा करने के लिए इसे यूज करते हैं। ब्लैक मार्केट में ये दोनों का जो रेट है वो सोने से भी महंगा है, एक एक ग्राम में बिकता है, राइट। अब देखिए दोस्तों नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का रिपोर्ट में और एक चीज बताया हुआ है, more and more children are taking into alcohol consumption also. अगर आप अल्कोहल कंजप्शन की बात करें, ड्रग तो अलग हो गया, अल्कोहल अलग हो गया। बच्चों में अल्कोहल कंजप्शन ज्यादा देखने को मिल रहा है इंडिया में, सबसे ज्यादा पंजाब में है, followed by West Bengal and Uttar Pradesh, right. अब देखिए even in the data relating to deaths due to road accidents, देखिए रोड एक्सीडेंट्स में जितना डेथ रिपोर्ट होता है ना, रिपोर्ट होता है ना, वो भी सबसे ज्यादा ड्रग्स एंड अल्कोहल की वजह से होता है। And of the total cases estimated by the report, more than half of them are, them are contributed by states like Punjab, Assam, Delhi, Haryana, Manipur, Mizoram, Sikkim, Uttar Pradesh, etc. तो मेरा कहने का मतलब है जितने भी drugs and alcohol related cases है वो इन स्टेट्स में सबसे ज्यादा रिपोर्ट होता है।
अब दोस्तों what are the reason India में इतना ज्यादा Drug Abuse cases होने का या फिर ड्रग कंजप्शन इंक्रीज होने का कारण क्या है? सबसे बड़ा रीजन यह है, India is at the location between Golden Crescent and Golden Triangle. अब ये दोनों क्या है? देखिए, they are the two largest opium producing regions of the world. दुनिया में सबसे ज्यादा ओपियम प्रोड्यूस होने वाला रीजन है Golden Crescent and Golden Triangle. अब कौन-कौन से कंट्रीज आते हैं इनमें? गोल्डन क्रेसेंट में Iran, Pakistan and Afghanistan, and Golden Triangle में Burma, Thailand, Laos and Vietnam. अब ये दोनों रीजन से इंडिया में ड्रग्स का इलीगल स्मगलिंग होने का चांसेस भी ज्यादा है, मतलब अवेलेबिलिटी ज्यादा है इसलिए कंजप्शन भी ज्यादा है, ठीक है। दूसरा रीजन ये है दोस्तों, prescription drugs and their constituents और precursors are increasingly being diverted for recreational use. मैंने आपको पहले ही बोला था ड्रग्स का दो तरीके का यूज है, गुड यूज है, बैड यूज है। ये जो ओपियम है, कैनबिस है, इसे मेडिसिनल पर्पस के लिए भी ड्रग क्रिएट कर सकता है। दूसरा यह है लोग नशा करने के लिए यूज करते हैं। अब ये जो ड्रग्स है जो मेडिसिनल पर्पस के लिए यूज करते हैं, जो ड्रग्स के रूप में आता है, मेडिसिन के रूप में आता है, इसे भी लोग खरीद लेते हैं रिक्रिएशनल पर्पस के लिए, मतलब मेडिकल शॉप में जाके वो खरीद लेगा। वैसे दोस्तों मेडिकल शॉप्स में से बिना डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन का इस तरीके का ड्रग्स देते नहीं है वो, पर आपको पता है इंडिया में क्या होता है, लोग ऐसे ही जान पहचान से या फिर किसी और के पास अगर प्रिस्क्रिप्शन होगा उसमें से कैसे भी कैसे करके वो खरीद लेगा। तो वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2021 का कहना यह है, इस तरीके का जो यूज है ना, मतलब जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स को नशा करने के लिए या फिर रिक्रिएशनल पर्पस के लिए यूज करने वाला ये जो हैबिट है, ये इंडिया में सबसे ज्यादा है। एंड ऊपर से India is the world's largest manufacturer of generic drugs, सबसे ज्यादा इस तरीके का ड्रग्स इंडिया में प्रोड्यूस होता है। एंड इंडिया को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड भी कहता है, ये भी आपको मालूम है। तीसरा रीजन ये है दोस्तों, global pandemic, basically Covid nineteen pandemic आने के बाद इकोनॉमी पूरा डाउन हो गया, लोगों के पास पैसे नहीं है और ये ड्रग ट्रैफिकिंग से इन्हें पैसे मिल जाते हैं एंड इसलिए ड्रग ट्रैफिकिंग भी ज्यादा होता है। मैंने जैसे बोला ये गोल्डन क्रेसेंट या गोल्डन ट्रायंगल से बहुत ज्यादा इलिसिट या इलीगल ट्रैफिकिंग होता है ड्रग्स का, तो लोगों के पास अब पैसे नहीं है, लोगों का इनकम कम हो गया, तो लोग इस तरीके का क्राइम्स करते हैं। तो ये तीसरा रीजन है। चौथा ये दोस्तों, peer pressure and on the pretext of being stress buster. देखिए ये तो नॉर्मल रीजन हो गया, ये जो स्कूल कॉलेज स्टूडेंट्स हैं कुछ तो मजे करने के लिए यूज करते हैं, कोई बोलते हैं मेरे ऊपर बहुत प्रेशर है, डिप्रेशन है, ये सब बोल के करते हैं। And fifth and final reason ये है पुअर इंप्लीमेंटेशन ऑफ लॉज। देखिए हमारा जो पुलिस सिस्टम है वो करप्ट है, ठीक तरीके से काम नहीं करते। हमारे जो बॉर्डर्स में ड्रग ट्रैफिकिंग होता है ना, इसमें इनको भी थोड़ा बहुत कमीशन मिल जाता है। मतलब जितने भी बॉर्डर्स में पुलिस को चेक करना होता है उसमें कई सारे केसेस ऐसे रिपोर्ट हुआ है पुलिस पर्सनल ब्राइब लेते हुए, या फिर हमारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है उनकी तरफ से निग्लिजेंस होता है, ठीक है। And poor implementation of laws की वजह से, वैसे लॉज है, स्ट्रिक्ट एंड स्ट्रिंजेंट लॉज है हमारे देश में ड्रग ट्रैफिकिंग को कंट्रोल करने के लिए, पर ये ठीक तरह से चलता नहीं है। तो ये भी एक रीजन आप बोल सकते हो, राइट। तो टोटल फाइव रीजंस मैंने बोला ड्रग कंजप्शन इंडिया में ज्यादा होने का, राइट। अब दोस्तों what are the major impacts of drug abuse? Drug abuse माने ड्रग्स का दुरुपयोग करना, and this is one of the most serious health problems faced by the world today.
ये केवल इंडिविजुअल को नहीं, उसकी फैमिली को, सोसाइटी को भी इंपैक्ट कर सकता है, क्योंकि इससे एंटी सोशल बिहेवियर बढ़ता है, जैसे stealing, crime, violence etcetera. And drugs का ज़्यादा दुरुपयोग करने से क्रॉनिक मेंटल डिसऑर्डर्स भी हो सकता है, जैसे depression, anxiety, panic disorder, increased aggression, paranoia, hallucination etcetera etcetera. देखिए कुल मिला के ये है दोस्तों, एक ड्रग एडिक्ट वो कौन है क्या है ये समझ नहीं पाता है, वो क्या क्या करेगा कोई इमेजिन भी नहीं कर पाएगा, वो आदमी पूरा बदल जाएगा, दिमाग पूरा बदल जाएगा। ठीक है, आपने काफ़ी सारे इंटरव्यूज वगैरह सुने, सुना होगा सेलिब्रिटीज़ का, कई सारे सेलिब्रिटीज ऐसा है बॉलीवुड में या वो हॉलीवुड में हो जो पहले ड्रग एडिक्ट था, तो उनके एक्सपीरियंस वो बताते हैं, आपको सुनना चाहिए, वो अपनी एक्सपीरियंस से बताते हैं, मतलब क्या क्या उनका लाइफ में चेंज हुआ था, किस तरीके से सोसाइटी उनके साथ डील करते हैं एक ड्रग एडिक्ट होने से। ठीक है, हमारा बॉलीवुड में भी कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, मैं नाम ले रहा, नहीं ले रहा हूँ। आप देखिए इससे शॉर्ट टाइम इफेक्ट्स भी है, ऐसा नहीं लॉन्ग टाइम इफेक्ट्स जैसा क्रॉनिक मेंटल डिसऑर्डर्स होगा, शॉर्ट टाइम इफेक्ट्स भी है, जैसा आपको भूख नहीं लगेगा, नींद नहीं आएगा, फिर हार्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा। तो कुल मिला के इससे कोई भला तो नहीं है, पूरा आपका बुरा ही होगा। ठीक है, ड्रग्स का इलीगल प्रोडक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से पूरी दुनिया में क्राइम एंड वायलेंस बढ़ा है, and incidences of H I V, hepatitis B, hepatitis C, tuberculosis भी बढ़ा है। क्योंकि देखिए दोस्तों, ड्रग एडिक्ट जो है, ड्रग कंज्यूम करने के बाद उनको पता नहीं चलता वो कौन है क्या है, तो ये कोई सेफ्टी नहीं लेता है, जिसकी वजह से H I V, hepatitis B, C जैसा डिसीजेस स्प्रेड होने का भी चांसेस ज़्यादा है। एंड इंडिया की बात करें, इंडिया में सबसे ज़्यादा सफ़र करते हैं वीमेन, क्योंकि अगर एक फैमिली में कोई उनके हस्बैंड हो, भाई हो, अगर वो ड्रग एडिक्ट है, उसकी वजह से डोमेस्टिक वायलेंस होने का चांस ज़्यादा है, and H I V infection होने का भी चांस ज़्यादा है। आप समझ गए ना मैं क्या बोल रहा हूँ। And as well as financial burden तो होगा ही होगा। तो ये सारे मेजर इंपैक्ट्स आप बोल सकते हो या फिर एग्जामिनेशन में पूछने से लिख सकते हो, एक Drug Abuse से जो होता है, ड्रग्स का दुरुपयोग करने से होता है, राइट। अब दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या स्टेप्स लिया गया है Drug Abuse को कम करने के लिए, या फिर ड्रग कंजप्शन को रिड्यूस करने के लिए, या फिर अगर कोई ड्रग एडिक्ट है उन्हें वापस अपनी जिंदगी दिलाने के लिए। देखिए ministry of social justice and empowerment की तरफ से एक national action plan for drug demand reduction है, N A P D D R। इसके under government non governmental organisations को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। किसके लिए? For running and maintenance of integrated rehabilitation centres for addicts. अगर कोई एनजीओ कोई रिहैबिलिटेशन सेंटर चलाते हैं ड्रग एडिक्ट्स के लिए, तो उस सेंटर्स का रनिंग एंड मेंटेनेंस के लिए गवर्नमेंट फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा नशा मुक्त भारत अभियान लॉन्च किया था, ये 272 मोस्ट वल्नरेबल डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया था। इसमें कम से कम 8000 यूथ वॉलंटियर्स काम करते हैं। अभी तक 45.6 लाख से ज्यादा यूथ को कॉन्टैक्ट किया है इस अभियान के अंडर। तो बेसिकली गवर्नमेंट इस अभियान के अंडर एक नशा मुक्त भारत चाहते हैं।
इसके अलावा government 54 community based peer led intervention centres maintain कर रहा है with focus on vulnerable and at risk children and adolescents. देखिए जितने बच्चों में या एडोलसेंट्स में ड्रग यूज करने की टेंडेंसी है उन्हें एजुकेट करने के लिए, Drug Abuse के इल इफेक्ट्स के बारे में बताने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए community based peer led intervention centres चला रहा है। ये स्कूल कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूट्स में जाके अवेयरनेस फैलाते हैं, बताते हैं कि Drug Abuse से क्या-क्या इल इफेक्ट्स हो सकता है करके, ठीक है। फिर गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में 35 Addiction treatment facility setup किया है। ये इंप्लीमेंट कर रहा है All India Institute of Medical Science New Delhi के द्वारा, ठीक है। फिर मिनिस्ट्री ने नव चेतना मॉड्यूल्स डेवलप किया है। ये भी बेसिकली दोस्तों अवेयरनेस फैलाने के लिए among the children, teachers, parents about the ill effects of substance use. Substance use मतलब वही है, ड्रग यूज ही है, under the scheme of NAPDDR। देखिए जो NAPDDR है ना, इसके अंदर काफी सारे स्कीम्स है ये Drug Abuse को कम करने के लिए, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, this is a very important scheme from government, national action plan for drug demand reduction, right. अब देखिए मेंटल हेल्थ केयर एक्ट 2017 में alcohol and drug use disorders को डाल दिया। इसका मतलब क्या है? देखिए मेंटल हेल्थ केयर एक्ट के अंदर कई सारे प्रोविजंस है उन लोगों के लिए जिनको मेंटल इलनेस का प्रॉब्लम है। अब इसके अंदर alcohol and drug use disorders को भी डाल दिया, मतलब अगर alcohol use and drug use की वजह से किसी को मेंटल इलनेस का इश्यू आ गया तो उसको भी हेल्प मिल जाएगा इसके अंदर, अच्छी बात है। दूसरा, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को गवर्नमेंट ने फंड्स प्रोवाइड किया, किसके लिए? एक नया सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए। सॉफ्टवेयर का नाम है सीजर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम। ये एक ऑनलाइन डाटाबेस है जिसके अंदर सारे ड्रग ऑफेंसेस के बारे में, ऑफेंडर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है। फिर देखिए गवर्नमेंट ने एक फंड भी कॉन्स्टिट्यूट किया था, national fund for control of Drug Abuse. किसके लिए? ये स्पेसिफिकली उस एक्सपेंडिचर के लिए है for combating illicit traffic in narcotic drugs, rehabilitating addicts, educating the public against Drug Abuse. इन सब के लिए जितना खर्चा होगा वो देखने के लिए गवर्नमेंट ने अलग सा एक फंड भी खोला है, वो है national fund for control of Drug Abuse. समझ गए? Finally the narcotic drugs and psychotropic substances act, इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया, 1985 का एक्ट है। It prohibits a person from producing, possessing, selling, purchasing, transporting, storing and और consuming any narcotic drug और साइकोट्रोपिक सब्सटेंस। देखिए इस एक्ट के अंदर इंडिया में narcotic drugs and psychotropic substances act के अंदर जितने भी ड्रग्स लिस्टेड है उसको प्रोड्यूस करना, पोसेस करना, सेल, परचेज, ट्रांसपोर्ट, स्टोरिंग और इवन कंज्यूम करना भी ऑफेंस है, ठीक है। तो इतने सारे गवर्नमेंट स्टेप्स है Drug Abuse को कम करने के लिए, ड्रग कंजप्शन को रिड्यूस करने के लिए।
अब International Conventions भी क्या क्या है, देखिए इंडिया ऑलरेडी कई सारी इंटरनेशनल ट्रीटीज एंड Conventions भी साइन किया है to combat the menace of Drug Abuse. कौन कौन सा? United Nations Convention on Narcotic Drugs 1961 में, United Nations Convention on Psychotropic Substances 1971 में, फिर United Nation Convention against Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances 1988 में, फिर UN Convention against Transnational Organised Crime 2000 में। तो इंटरनेशनली भी इंडिया का जो इन्वॉल्वमेंट है वो काफ़ी प्रेज वर्दी है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा जितने भी पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस किया, आपके मेंस के आंसर राइटिंग में ये सारे पॉइंट्स काम आएगा, specially the government steps and initiatives and the major impact of Drug Abuse, everything. तो आप मुझे अब कमेंट बॉक्स में बताइए, इतने सारे Government policies एंड इंटरवेंशंस होने के बावजूद इंडिया में इतने सारे Drug Abuse से रिलेटेड cases या फिर ड्रग कंजप्शन से रिलेटेड cases रिपोर्ट क्यों हो रहा है? तो गवर्नमेंट की तरफ से क्या और स्ट्रिंजेंट पॉलिसीज एंड रेगुलेशंस आना चाहिए इस प्रॉब्लम का एक्चुअल सॉल्यूशन के लिए? तो please comment in the comment box. Lecture की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.